Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं शारीरिक विकृतियां कौन कौन सी हैं यानी Physical Deformities कौन कौन सी हैं और उनके साइंटिफिक नेम क्या है और किस करेक्टिव एक्सरसाइज के द्वारा उसको ठीक किया जा सकता है, इसके बारे में आज डिटेल में बताऊंगी। एंड दोस्तों शारीरिक आसन यानी बॉडी पोस्चर क्या है और शारीरिक विकृतियों यानी Physical Deformities के कारण क्या होते हैं, इसके बारे में फर्स्ट वीडियो में बता चुकी हूँ। उस वीडियो को आप चैनल के प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं। एंड दोस्तों आज के वीडियो में शारीरिक विकृतियां यानी कि Physical Deformities क्या है और उनको कैसे ठीक किया जा सकता है और साइंटिफिक नाम क्या है, जो आपके एग्जाम में 100% पूछे जाते हैं, उसी को इसमें बता रही हूँ। एंड दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं, तो आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए, स्किप मत कीजिएगा। मैं जो भी लाती हूँ आपके लिए इफेक्टिव टॉपिक ही लाती हूँ, क्योंकि मुझे टाइम पास नहीं करना है। कोई टॉपिक बताना है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहे। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पे। तो दोस्तों शारीरिक विकृतियां जो है यानी हमारे जो शरीर की सही आसन है उसमें जो भी विकृति उत्पन्न हो जाती है, यानी आसन की कोई भी असामान्य अवस्था जो हो जाती है, चाहे वह जन्मजात हो या किसी रोग अथवा दुर्घटना के कारण हो, वह क्या कहलाती है? विकृतियां कहलाती हैं। तो विकृतियां दो प्रकार का होता है, एक क्रियात्मक विकृति यानी फंक्शनल डिफॉर्मिटी, एक संरचनात्मक विकृति यानी स्ट्रक्चरल डिफॉर्मिटी। जो कार्यात्मक विकृति होती है वो कोमल ऊतकों में, पेशियों में प्रभावित होती है, जिससे हमारे में देखने, सुनने, बोलने संबंधित दोष उत्पन्न होते हैं। ये सब चीजें, ये विकृतियां जन्मजात, किसी चोट, किसी रोग, किसी दुर्घटना के कारण हो सकती हैं। जबकि संरचनात्मक विकृति यानी स्ट्रक्चरल विकृति डिफॉर्मिटीज होती है जो हमारे हड्डियों और मांसपेशियों को विशेष रूप से प्रभावित करती है, उसकी संरचना में विकृति उत्पन्न कर देती है, आकार में परिवर्तित कर देती है। वो जन्मजात भी हो सकती है, किसी बीमारी के, दुर्घटना के, चोट या कुपोषण या बुरी आदतों के कारण हो सकती है। तो ये दो प्रकार के आपकी विकृतियां होती हैं। अब मैं कौन कौन सी विकृतियां हैं, कौन कौन सी विकृतियां हमारे शरीर में उत्पन्न हो जाती हैं, मुख्य मुख्य विकृतियों के बारे में बता रही हूँ जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि कायफोसिस हो गया, Lordosis हो गया, Round Shoulder हो गया, Flat Foot हो गया, Scoliosis हो गया, Bow Leg यानी Jenu Varum हो गया, Knock KneeGenu Valgum हो गया, Pigeon Chest, Pock Neck, इन सब के बारे में बताऊंगी। इस सब के बारे में आपके एग्जाम्स में हमेशा क्वेश्चंस आते रहते हैं। सबसे पहले बात करूंगी कायफोसिस। इस कायफोसिस के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं क्योंकि इसमें कंफ्यूजन रहता है इसके साइंटिफिक नाम को लेकर। दोस्तों कायफोसिस, जिसका हिंदी में अर्थ होता है कुबड़ापन, कुब्जता। जैसे कि आप बहुत सारे लोगों के देखे होंगे पीछे पीठ की तरफ बाहर की तरफ स्पाइनल कॉर्ड हमारा निकल जाता है और उसको कुबड़ा बोलते हैं। इसमें साइंटिफिक नेम में इंग्लिश में उसको कायफोसिस बोला जाता है। जैसे कि चित्र में दिख रहा है कि पीठ की तरफ हमारी जो ऊपर की स्पाइनल कॉर्ड ऊपर की तरफ जो पीठ की तरफ भाग होता है वो बाहर की तरफ निकल जाता है, उसे कहते हैं कायफोसिस या कुबड़ापन। इसके कुछ साइंटिफिक नेम हैं जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं 100%, तो इसको ध्यान से देखिएगा। इसको कर्व्ड बैक यानी कि वक्र पीठ, घुमावदार पीठ बोलते हैं। And round back, round shoulder नहीं, राउंड बैक Round Shoulder दोनों ऑप्शन में देता है। तो कायफोसिस के लिए आपको राउंड बैक, बैक शब्द जरूर रहेगा, ये ध्यान में रखिएगा। And hunch back and thoracic kyphosis, ये सब नामों से जाना जाता है। तो इसको थोड़ा सा परिभाषा देख लेते हैं। इसकी परिभाषा है कि excessive outward curvature of the spine, यानी कि हमारे जो स्पाइनल कॉर्ड है वो स्पाइनल कॉर्ड के ऊपरी तरफ यानी पीठ की तरफ आउटवर्ड कर्वेचर मतलब वो बाहर की तरफ निकल जाती है। आउटवर्ड शब्द का प्रयोग हुआ है, ध्यान में रखिए, आउटवर्ड, इनवर्ड नहीं, इनवर्ड Lordosis में हो जाएगा। आउटवर्ड हो जाता है, उठ जाता है, बाहर की तरफ निकल जाता है, कुबड़ निकल जाता है, जिसे कुबड़ा कहते हैं, इसी को कायफोसिस बोला जाता है। इसमें हंच बैक का मतलब होता है पीठ पीछे बाहर की ओर निकलना और थोरेसिक कायफोसिस का मतलब होता है वक्ष क्षेत्र में विकृति। दोस्तों ये अब बात आती है कि कायफोसिस तो हो गया, लेकिन उसमें हमारे कौन कौन से अंग प्रभावित होंगे। तो पीठ पे, गर्दन के नीचे पीठ पे होता है, तो उसके अगल बगल जितने भी पेशियां होंगी, मांसपेशियां होंगी, वो सब प्रभावित होंगी। तो कौन कौन सी पेशियां होती हैं प्रभावित? तो ट्रिपेजियस जो गर्दन के नीचे फैला रहता है, rhomboid, serratus anterior, latissimus dorsi, ये सभी मांसपेशियां कायफोसिस होने पर प्रभावित होती हैं। इन सभी मांसपेशियों के बारे में मैं तो ऑलरेडी बता चुकी, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के, एनाटॉमी फिजियोलॉजी प्लेलिस्ट में जाकर के सभी पेशियों के बारे में आप जान सकते हैं। तो ये सब पेशियां कायफोसिस से प्रभावित होती हैं। और दोस्तों कायफोसिस हो कैसे जाता है?
किसी को तो जन्मजात होते हैं बट किसी को बाद में हो जाते हैं, तो कैसे हो जाता है? जैसे कि आर्थराइटिस, आपकी हड्डियों में कोई बीमारी है, ऑस्टियोपोरोसिस, स्पाइन संक्रमण है, या वक्ष संबंधी कुछ रोग है जैसे कि ब्रोंकाइटिस, दमा यानी जिसे अस्थमा कहते हैं, तपेदिक यानी जो टीबी, इन सब के कारण और ओवरलोड के कारण, आप ओवरलोड अपने पर दे रहे हैं तो भी हमारी कायफोसिस हो सकता है। अब इस कायफोसिस को ठीक कैसे किया जा सकता है? तो इसको ठीक करने के लिए आप कुछ एक्सरसाइज दिया गया है, जैसे कि आप सुपाइन पोजीशन यानी पीठ के बल लेट जाएंगे, आपका चेहरा ऊपर की ओर होगा और आप दोनों हाथ को फंसा करके पीछे की तरफ खड़ा करके बेल्ट गर्दन के पीछे लगा देंगे या अपने हाथ को ही लगा देंगे, और सुपाइन पोजीशन में कंधों के नीचे सैंड बैग भी लगा सकते हैं। ठीक है, तो हाथों के पीछे लगा करके अपने को नीचे की तरफ पुश करेंगे गर्दन को, उससे भी आपका थोड़ा पोजीशन सही होगा। सुपाइन पोजीशन में कंधों के नीचे आप सैंड बैग लगा करके भी सो सकते हैं। ये सब आप प्रक्रिया अपना सकते हैं। तो दोस्तों ये था आपका कायफोसिस, जिसे आप समझ गए होंगे अच्छे तरीके से। अब बात करते हैं Lordosis की। जैसा कि चित्र में देख रहे हैं Lordosis, Lordosis को hollow back, sway back, back posture defect, saddle back, इन सब नामों से जाना जाता है। आप इसको जरूर ध्यान में रखिए, 3 से 4 बार लिखिए कॉपी पे, तभी आपको ये याद होंगे। Lordosis को क्या बोला जाता है? Hollow back, sway back, back posture defect, saddle back. इसका परिभाषा क्या होता है कि एक्सेसिव इनवर्ट कर्वेचर, यानी कि जबकि मैं बताई थी कि जो हमारा excessive inward curvature of the spine, यानी स्पाइनल कॉर्ड में जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है इनवर्ड यानी अंदर की तरफ वो कर्व हो जाता है, गड्ढे की तरह हो जाता है। जैसे कि हमारे कमर वाले भाग में, हमारे जिस कमर वाले भाग को लंबर रीजन कहते हैं, तो लंबर रीजन वाले भाग में आगे की तरफ अत्यधिक वक्र हो जाता है, बीच में गड्ढे टाइप का हो जाता है, वक्र हो जाता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है, यानी कि इनवर्ड अंदर की तरफ धंस जाता है कमर। जैसे कि मैं कायफोसिस में बोली थी कि वो स्पाइनल कॉर्ड बाहर की तरफ उठ जाता है, निकल जाता है, जबकि हमारा Lordosis में क्या होता है, इनवर्ड कर्वेचर स्पाइनल होता है, यानी स्पाइनल कॉर्ड हमारा अंदर की तरफ धंस जाता है। तो यानी लंबर रीजन यानी कमर वाले भाग में आगे की तरफ अत्यधिक कर्व हो जाता है। इससे क्या क्या दोष उत्पन्न होता है दोस्तों? पेट की पेशी हमारी कमजोर हो जाती है, घुटने ऊपर की ओर खिंचाव हो जाते हैं, शरीर का भार एड़ियों पर आ जाता है, संतुलन हमारा ठीक से नहीं हो पाता है। ये सब विकृतियां आपके Lordosis से उत्पन्न हो जाती हैं।
इसका कारण क्या होता है दोस्तों? जब हमारे फेफड़े, हमारे कुल्हों में विकार उत्पन्न हो जाती है तो इस प्रकार की समस्या उत्पन्न होने लगती है। एंक्रोडप्लसिया हो जाता है, यानी अस्थियों की वृद्धि रुक जाने से, बौनापन हो जाने से, और स्पोंडिलोस्थेसिस यानी रीढ़ की हड्डी का कमर के पास आगे की ओर निकल जाना और मोटापा के कारण भी हमारे Lordosis होने का कारण है। इसको ठीक कैसे किया जा सकता है? Lordosis में होता क्या है, हमारा कमर अंदर की तरफ धंस जाता है, कर्व बन जाता है, तो इसके विपरीत आप कुछ क्रिया कीजिए तो वो आपका धीरे धीरे अपने पोजीशन में आएगा। जैसे कि सिटअप, बेंट नी सिटअप यानी कि घुटने को मोड़कर सिटअप कीजिए, स्ट्रेट नी सिटअप, घुटने को स्ट्रेट रख के सिटअप कीजिए, सुपाइन पोजीशन साइकिलिंग, सो करके साइकिलिंग कीजिए, हलासन जैसा कि चित्र में सब दिखाई दे रहा है। इन सबको करने से आपका जो Lordosis है वो ठीक हो सकता है। नेक्स्ट है आपका Round Shoulder, यानी कि हमारे जो कंधे हैं वो स्ट्रेट न रह करके, सीधे न हो करके आगे की तरफ निकल जाते हैं, जैसे कि चित्र में दिख रहा है। इसमें प्रभावित होते हैं ट्रेपेजियस, रोहम्बेट, लेवेटर स्केपुला, जो स्केपुला कंधे की पर होती है। इसके लिए कौन कौन से एक्सरसाइज आप करके अपने कंधे को सही कर सकते हैं? शोल्डर रोटेशन यानी बोथ साइड, यानी कि दोनों साइड से अपने शोल्डर को रोटेट कीजिए, नीचे की तरफ झटका दीजिए, वॉल बार्स पर एक्सरसाइज कीजिए, शवासन, धनुरासन कीजिए, साथी की सहायता से विपरीत दिशा में एक दूसरे को फंसाकर कमर को उठाइए, कुर्सी पर बैठकर दोनों हाथों को पीछे दबा बांध कर और चेस्ट को आगे की तरफ धकेल के धक्का पुश करते हुए एक्सरसाइज कीजिए। ये सभी करेक्टिव एक्सरसाइज के द्वारा हम Round Shoulder यानी जो शोल्डर अब बाहर आगे की तरफ निकल जाते हैं उसको ठीक किया जा सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों Scoliosis. Scoliosis में क्या होता है कि इसको हम साइंटिफिक भाषा में मेरुदंड की पार्श्व कुब्जता यानी लेटरल डिविएशन ऑफ स्पाइन भी बोलते हैं। तो सबसे पहले इसमें कुब्जता शब्द से भ्रम में मत पड़िएगा कि एक कायफोसिस के बारे में बता रहा है। पार्श्व शब्द है, इसको ध्यान में रखिएगा, यानी कि अगल बगल स्पाइनल कॉर्ड के झुक जाने को कहते हैं पार्श्व कुब्जता। इसको लेटरल डिविएशन भी कहते हैं, इसको ध्यान में रखिएगा, लेटरल डिविएशन और पार्श्व कुब्जता। ये आपका आए तो आप ध्यान में रखिएगा कि वो Scoliosis के बारे में बात कर रहा है।
इसमें क्या होता है कि जो हमारी मेरुदंड यानी स्पाइनल कॉर्ड यानी रीढ़ की हड्डी होती है वो एक ओर झुक जाता है, जिससे हमारे शोल्डर एक तरफ झुक जाता है और हमारा हिप दूसरी तरफ झुक जाता है। जो कुल्ले होते हैं वो दूसरी तरफ झुक जाती हैं, जैसे कि चित्र में दिख रहा है। तो दोस्तों ये Scoliosis जो है दो प्रकार का हो सकता है, एक सिंगल Scoliosis, एक double scoliosis. Single scoliosis C आकार का और डबल Scoliosis यस आकार का होता है। तो दोस्तों इसको कौन कौन से एक्सरसाइज से ठीक किया जा सकता है? तो इसको वाल बार पर आप संतुलन बना सकते हैं और शरीर के विपरीत दिशा में झुकना, साइड बेंडिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं, ब्रेस्ट स्ट्रोक का अभ्यास कर सकते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों सख्त मेरुदंड, जिसे Rigid Spine है। इसमें क्या होता है कि जो हमारे मेरुदंड रीढ़ की हड्डी होती है उसमें जो लचकता यानी लचीलापन होता है मुड़ने का इधर उधर, वो खत्म हो जाती है। लचीलापन ही खत्म हो जाएगा तो दोस्तों तो सोचिए क्या होगा। यानी साइडवर्ड, फॉरवर्ड, बैकवर्ड कोई भी रोटेशन, गर्दन आगे पीछे दाएं बाएं नहीं घूम सकती है, एकदम लचीलापन गायब हो जाता है। इन क्रियाओं को करने में अत्यधिक दर्द उत्पन्न होता है, पेशियां कमजोर हो जाती हैं। इसी को Rigid Spine यानी सख्त मेरुदंड बोलते हैं। यानी मेरुदंड हमारा सख्त हो जाता है, कठोर हो जाता है, लचकता उसमें समाप्त हो जाती है। इसके लिए आप कौन कौन से एक्सरसाइज कर सकते हैं? इसके लिए क्रॉस अल्टरनेट टो टच, यानी कि खड़े होकर के दोनों तरफ से आप अल्टरनेट दाएं हाथ से बाएं पैर को और बाएं हाथ से दाएं पैर को टच करने की कोशिश करेंगे। और फॉरवर्ड बेंड यानी आगे की तरफ फॉरवर्ड बेंड खड़े होकर हाथ ऊपर से नीचे की जमीन को छूना, हलासन, सुप्तासन, सुप्तकोणासन, ये सब करके आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों बाउलेग या जेनु वरम से बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। बाउलेग या जेनु वरम, इसको बंडीनेस, बंडी लेग भी बोला जाता है। इसमें क्या होता है दोस्तों कि दोनों घुटने बाहर की ओर दाएं बाएं निकल जाते हैं। अक्सर ये बाल्यावस्था में ज्यादा होता है। इसमें दोनों घुटने बाहर की ओर दाएं बाएं तरफ निकल जाते हैं, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। इसमें ओ की आकृति बना देता है। किसकी आकृति? ओ की आकृति। बाउलेग दोस्तों या जेनु वरम बहुत बार पूछा जाता है, इसमें कंफ्यूज लोग रहते हैं, इसलिए आप इसको ध्यान से सुन लीजिए। नेक्स्ट है नोकनी या जेनु वलगम। नोकनी या जेनु वलगम, इसमें क्या होता है कि दोनों घुटने आपस में सट जाती हैं, टकराने लगती हैं, यक्ष की आकृति बनाती हैं। ये बाउ लेग में बाहर की तरफ हो जाता है जेनुवरम की तरफ, तो नौकनी यानी जेनु वल्गम में एकदम सट जाती हैं। वल्गम, गम मतलब जो एक होता है आपको, आप पेपर ऊपर या कुछ भी साटते हैं उसको चिपकाते हैं, तो उसी से आप याद कर सकते हैं वल्गम, यानी कि गम मतलब चिपका देना, यानी एक ही में सट जाता है घुटने आपस में, उसको कहते हैं बाउलेग या जेनु वल्गम, यक्ष की आकृति बनाता है। इससे जो है Flat Foot होने की ज्यादा संभावना हो जाती है। तो ये दोस्तों आपका नॉकनी जेनु वल्गम और वाउलेग जेनु वरम, आप इसको विशेष रूप से 3, 4, 5 बार दोहरा लीजिए, क्योंकि इससे बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है और कंफ्यूज मत रहिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों चपटा पांव यानी Flat Foot जिसे कहते हैं। इसको Flat Foot या पेस प्लेनस भी बोला जाता है। कभी कभी Flat Foot ना पूछ करके प्लेस पेनस बोल देता है। आप ध्यान में रखिएगा उसके नामों को, क्योंकि नामों से उसको पुकारा जाता है, क्योंकि ज्यादातर नाम से ही उसको पूछ देता है, उसके अंदर की परिभाषा नहीं पूछता है। तो परिभाषा तो आपको याद रखना जरूरी ही है, जिस चीज के बारे में पढ़ रहे हैं उसके बारे में तो आना ही चाहिए कि क्या है यह। तो चपटा पांव Flat Foot जिसे प्लेस प्लेनस भी बोला जाता है। Flat Foot, फ्लैट मतलब समतल होता है, यानी कि जब आप खड़े होंगे तो आपके पंजे के नीचे कोई वक्र नहीं बनेगा, समतल होगा, जैसे कि चित्र में दिख रहा है। चलने पर पंजे बाहर की तरफ आ जाते हैं, फिर पंजे घूमकर अंदर की तरफ आ जाते हैं। तो यानी कि हमारे जो पंजे होते हैं, आप पैर रखेंगे तो पूरा का पूरा सट जाएगा जमीन में, उसमें कोई वक्र नहीं बनेगा, खाली जगह नहीं बचेगा, जैसा कि चित्र में दिख रहा है, समतल एकदम रहेगा, उसी को कहते हैं Flat Foot. दोस्तों Flat Foot में दो प्रकार के आर्च बनते हैं, इसको भी आपको वेरी इंपॉर्टेंट है याद रखना, एक लॉन्गिट्यूडनल, एक ट्रांसवर्स। लॉन्गिट्यूडनल में आपका एड़ी से पैर के अंगूठे तक, और ट्रांसवर्स मतलब एक समतल प्रकार का, जैसे कि पैर की छोटी उंगली से लेकर अंगूठे तक दो आर्च बनते हैं। नेक्स्ट है आपका पंजा पांव यानी क्ले फुट, जिसे पेस कैवस बोलते हैं, हालो फुट, क्ले टोस भी बोला जाता है। यानी ये Flat Foot का जस्ट उल्टा होता है। जैसे Flat Foot में कोई वक्र नहीं बनता, समतल होता है, जबकि क्ले फुट में यानी पंजा पांव में बहुत ज्यादा वक्र बन जाता है, यानी पंजे जो है पशुओं की खुर की तरह मुड़ जाते हैं, जैसे कि चित्र में दिख रहा है। तो Flat Foot का जस्ट उल्टा होता है। इसको कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि आप claw foot, pes cavus, hollow foot, claw toes, ये सब जाने। अन्य कई नामों से जैसे कि high in step, high arch, talipes curve, इवाइट फुट, स्पाइन टेड फुट, ये सब बोला जाता है आपकी पंजा पाव क्ले फुट को। लेकिन आप ध्यान में रखिएगा, चपटा पाव Flat Foot को प्लेनस बोला जाता है, जबकि क्ले फुट को पेस कैवस बोला जाता है। और हालो क्ले फुट को हालो फुट, क्ले टॉज भी बोला जाता है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। एंड नेक्स्ट है Pigeon Chest, यानी हमारे जो सीना होता है कबूतर की तरह हो जाना, यानी सीना आगे की तरफ कबूतर की तरह निकल जाना ही Pigeon Chest होता है। नेक्स्ट है आगे की तरफ सिर, यानी कि फॉरवर्ड हेड या Pock Neck बोला जाता है, सिर आगे की तरफ झुक जाना Pock Neck बोला जाता है। तो दोस्तों ये था आपकी कुछ Physical Deformities यानी कि शारीरिक विकृतियां जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, उन्हीं को मैंने ऐड किया है इसमें। तो दोस्तों I hope कि ये सभी विकृतियां आपको अच्छे से समझ में आया होगा। कोई भी प्रश्न हो दोस्तों तो आप मुझे कमेंट में उसको पूछ सकते हैं, और कोई भी गलतियां हो, कोई भी फॉल्ट हो तो उसको आप कमेंट में बेफिक्र बता सकते हैं दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए ही वीडियो बना रही हूँ और आप उसमें जो भी कमी होगी, जो भी अच्छाई होगी, उन सबको कमेंट के माध्यम से मुझे बता सकते हैं। एंड दोस्तों जो भी अभी टॉपिक्स बचा हुआ है उन सभी टॉपिक्स को मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करूंगी। खेल चिकित्सा उपचार का टॉपिक चल रहा है तो मैं इसमें विकृतियां आज समाप्त कर दी। उसके बाद मैं खेल चोटों के बारे में जितने भी चोटें हैं, उसके बाद जो भी आपके शारीरिक व्यायाम से संबंधित उपचार होते हैं, चाहे आपका जल चिकित्सा हो, बर्फ चिकित्सा हो, आपका मोम चिकित्सा हो, मालिश के कितने प्रकार के होते हैं, डोपिंग क्या है, इन सब के बारे में स्टेप बाय स्टेप वीडियो लाती रहूंगी। बस आप प्रिपरेशन करते रहिए। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप दोस्तों ग्रुपों में शेयर कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए मैं और बेहतर से बेहतर तरीके से वीडियो बना सकूं, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए। एंड दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।